डॉक्टर मिलन कुमार लाल और डॉक्टर राहुल कुमार तिवारी केंद्रिये आलू अनुसंधान संसान शिमला को प्रतिष्ठित पी एच्डी गोल्ड मेडल अवार्ड दोहजार बाइस से सम्मानित किया गया है। यह पुरसकार भारत के उपराश्वती जगदीप दंकड और किंद्रे कृषी और किसान कल्यान मंत्री नरिंदर सिंग तोमर की उपस्तिती में उन्हें दिया गया। का शन्था कि दो शोद करता डॉक्टर मिलन कुमार लाल और डॉक्टर राहूल कुमार तिवारी को पी एच्डी स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया जो आई सी ए आर भारतिय कृषी अनुसंधान संस्तान शिमला में कारेरत है। यह स्वर्ण पदक मुझे आलू पर लगने वाली बिमारी पर मैंने जो सोधकार्य किया था। इसी विशे में मैं यह भी बताना चाहूंगा कि जो भी यह सोधकार्य होता है, पीजडी रिसर्च वर्क होता है, एक पर्टिकुलर टॉपिक होता है, जैसे मेरा जो सोधकार्य था, वो आलू में लगने वाली पोटेटो ड्राइरोड डिसीस, जो की हाली में बहुत ही भया इसको हमने इंट्रनेशनल जनर्नल में पब्लिश किया था, कुल कितने पार्टी स्पेट सार आपके साथ प्रति भागियों ने बाग लिया, जहां तक प्रति भागियों का सवाल है, तो टोटल 402 प्रति भागी वहां पर थे, जिसमें MSC के भी स्टुडेंट से और PhD के भी स के साथ साथ एक certificate भी हमें प्रदान किया है, जिसमें हमारे कारे को बखाना गया है, वह हमारे लिए प्रेड़ना थे, inspiration थे, inspiration है और हमें हर वक्त motivate करते रहते कि अच्छा काम करना है, और देश का नाम रोशन करना है, और जो हमें यह मिला, गोल्द मिला, vice president, sir की तरब से, औ और जो हमारे मिनिस्टर अग्रिकल्चर थे श्री नाइंदर तिंग तोमर जी के यह थे तो हमें बहुती मतलब प्रॉड फिल्यू आउस वक्त और हम इतने मतलब खुश है और इतने मतलब इंस्पारेड है कि हमने हिमाचल को वहां पर रिप्रेजेंट किया Bureau Report City Channel शिम्ला